हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको डी फार्म सेकेंड ईयर का subject pharmacy law and ethics, जिसका चैप्टर नंबर थर्ड का फोर्थ पार्ट पढ़ाएंगे। दोस्तों, अगर आपने चैप्टर नंबर थर्ड का प्रीवियस पार्ट नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से उस पार्ट को पढ़ लीजिए। अगर आपने इथिक्स के अभी एक भी चैप्टर नहीं देखे हैं तो आप पहले हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से पहले उन चैप्टर को पढ़ लीजिए, उसके बाद इस चैप्टर को भी पढ़ लीजिए। तो हमने आपको स्टडी ऑफ शेड्यूल वाला टॉपिक प्रीवियस वीडियो में कवर कराया था, जिसमें हमने आपको शेड्यूल जी, जो शेड्यूल एच होता है, एच वन होता है, और जो शेड्यूल एच है यानी जो शेड्यूल आपका के है, उसको हमने डिफाइन किया था प्रीवियस वाली वीडियो में और अच्छे से आपको बताया था कि इन शेड्यूल के बारे में क्या-क्या होता है। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको scheduleP, scheduleM और जो आपका एन हो गया और scheduleX के बारे में बताएंगे। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आपको हम सेल ऑफ ड्रग के बारे में बताएंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों जो आपका scheduleP है वह क्या कहता है, scheduleP के अंदर क्या बताया जाता है। देखिए, इस शेड्यूल में ड्रग की लाइफ पीरियड बताई जाती है कि कोई भी ड्रग अगर मैन्युफैक्चर की गई तो उसकी लाइफ पीरियड क्या है, इस शेड्यूल के द्वारा बताई जाती है। यानी इसमें कुछ मापक दिए गए हैं जिसके द्वारा दोस्तों किसी भी ड्रग की लाइफ पीरियड को बताया जाता है कि ड्रग की एक्सपायरी डेट क्या है, यह डिफाइन की जाती है scheduleP के द्वारा। और इसके एग्जाम्पल हो गए जैसे life period of drug insulin injection. जो इंसुलिन इंजेक्शन आता है दोस्तों उसका लाइफ पीरियड कितना होता है, 24 मंथ होता है। तो उसकी जो लाइफ पीरियड बताई गई है वह scheduleP के अनुसार ही बताई गई है, उसकी लाइफ पीरियड scheduleP पर डिपेंड करती है। तो आपकी जो scheduleP के अंदर स्टडी की जाती है वह ड्रग की एक्सपायरी डेट की स्टडी की जाती है। और जो आपका scheduleP1 होता है उसमें दोस्तों किसकी स्टडी की जाती है, अगर कोई भी ड्रग तैयार की गई यानी अगर कोई भी सॉल्यूशन तैयार किया गया तो उसका पैक साइज कितना होगा, उसकी पैकेजिंग किस प्रकार से होगी, यह आपका scheduleP1 के अंदर बताया जाता है। और शेड्यूल जे क्या कहता है, इसमें वह ड्रग आती हैं जिन ड्रग का एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते। यानी दोस्तों, यानी जो आपका शेड्यूल जी है, जे वाला है, इसके अंदर उन ड्रग को रखा गया है जिन ड्रग का आप किसी भी प्रकार का एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते। जैसे आपका हो गया ट्यूबरक्लोसिस, यानी जो ट्यूबरक्लोसिस की ड्रग होती है, आइसोनियाजिड हो गया, रिफाम्पिन हो गया, उन ड्रग का आप एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते। जो कैंसर वाली ड्रग्स होती हैं उनका भी आप एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते हैं। तो उस प्रकार की ड्रग को यानी शेड्यूल जे के अंदर रखा गया है।
फिर आपका जो इम्पोर्टेंट एक शेड्यूल है scheduleM, थोड़ा सा लंबा शेड्यूल है लेकिन आप इसको जब अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको समझ में भी आ जाएगा। तो scheduleM में कई पार्ट्स हैं, उनको हमने डिफाइन किया है। तो scheduleM का पार्ट फर्स्ट जो है, तो पहला पार्ट में क्या इसमें डिफाइन किया गया है scheduleM के, यानी इसमें गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस के लिए बिल्डिंग का निर्माण कैसा होना चाहिए यह बताया गया है। यानी आप कहीं भी ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं तो उसके लिए जो भी बिल्डिंग बनाई गई होती है, यानी इंडस्ट्री बनाई गई होती है, उसके बारे में scheduleM बताता है कि आप किसी भी प्रकार की ड्रग मैन्युफैक्चर करना चाहते हैं तो उसके लिए प्लांट्स कहता कैसा होना चाहिए, उस प्रकार से आपका scheduleM में डिफाइन किया गया है, उसी प्रकार से आपका प्लांट्स बना होता है। तो पार्ट फर्स्ट में क्या बताया गया है scheduleM के, कि जो आप अगर अच्छी गुड मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए प्लांट की बिल्डिंग कैसी होनी चाहिए, यह पार्ट फर्स्ट में बताया जाता है। और पार्ट फर्स्ट के ए पार्ट में क्या बताया जाता है, इसमें पेरेंटरल स्टेराइल प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग के लिए रिक्वायरमेंट क्या है, इसमें यह बताया जाता है। दोस्तों पेरेंटरल वाली जो ड्रग्स होती हैं जैसे आईवी रूट, इंट्रामस्कुलर जो इंजेक्शन होते हैं और इंट्रावीनस हो गया जो आपके आईवी रूट से दिए जाते हैं, तो उस प्रकार के अगर आप प्रोडक्ट को तैयार करते हैं तो वह आपके scheduleM के पार्ट फर्स्ट के आपके ए में बताए जाते हैं। और पार्ट फर्स्ट के बी में क्या बताया जाता है, जो ओरल जो ओरल सॉलिड फॉर्म है जैसे कैप्सूल हो गया, टैबलेट हो गया, इसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगी प्लांट के अंदर, यह आपका पार्ट बी में बताया जाता है। और दोस्तों पार्ट वन के सी में क्या बताया जाता है, ओरल लिक्विड सोल्यूशन के बारे में, यानी जैसे सिरप, एलिक्सर हो गए, इमल्सन हो गया, सस्पेंशन हो गया, इनकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगी, यह पार्ट सी में डिफाइन किया गया है। और दोस्तों पार्ट डी में क्या डिफाइन किया गया है, इसमें टॉपिकल प्रोडक्ट जैसे क्रीम हो गए, ऑइंटमेंट हो गए, जो पेस्ट होते हैं, लोशंस होते हैं, डस्टिंग पाउडर हो गए, इनकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होते हैं, यह पार्ट आपके डी में बताया गया है। और पार्ट ई में क्या डिफाइन किया गया है, इसमें मेटर्ड डोज इन्हेलर, जो अस्थमा वाले पेशेंट होते हैं उनके लिए इन्हेलर को तैयार किया जाता है, तो आपका पार्ट ई में बताया गया है कि इन्हेलर की मैन्युफैक्चरिंग के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगी, किस प्रकार का स्टाफ की आवश्यकता होगी, यह सब आपका scheduleM में डिफाइन किया जाता है। और उसी प्रकार से ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग की जाती है और प्लांट तैयार किया जाता है।
और जो आपका scheduleM है उसका पार्ट सेकंड में क्या बताया जाता है, जितने भी आपके इक्विपमेंट होते हैं, यानी प्रीवियस जो आपने पार्ट फर्स्ट पढ़ा उसमें प्रोडक्ट के बारे में बताया गया है कि क्या-क्या प्रोडक्ट की ज़रूरत पड़ेगी, और उसके बाद उसी का पार्ट सेकंड में बताया गया है कि आपको क्या-क्या प्लांट के अंदर इक्विपमेंट की आवश्यकता पड़ेगी, ये पार्ट सेकंड में बताया गया। फिर आता है scheduleM। जो scheduleN है, scheduleN में क्या बताया गया कि अगर आप Pharmacy को ओपन करना चाहते हैं, अपना मेडिकल स्टोर ओपन करना चाहते हैं, तो उसके बारे में टोटल आपका scheduleN के अंदर बताया गया कि आपकी Pharmacy में क्या-क्या अवेलेबल होना चाहिए। तो दोस्तों list of equipment to run a pharmacy, इसके अंदर Pharmacy को रन करने की एक लिस्ट होती है। जैसे पहला पॉइंट है एंट्रेंस, यानी Pharmacy के फ्रंट पर Pharmacy लिखा होगा, यानी Pharmacy सबसे पहले आप अगर ओपन करते हैं तो सबसे पहले उसके फ्रंट पर Pharmacy लिखा होना चाहिए। प्रीमिसेस मीन्स यानी इसमें सेपरेटेड रूम्स होंगे, well ventilated well hygienic room होगा, जो आपका Pharmacy होगा वेल वेंटिलेटेड होना चाहिए, वेल हाइजीनिक होना चाहिए। उसके बाद फर्नीचर एंड ऑपरेटर्स, जो आपके Pharmacy में सफिशिएंट फर्नीचर होने चाहिए, और उसके बाद ड्रग को रखने के लिए स्पेस होना चाहिए, और जितने भी आपके कंटेनर्स होंगे जिसमें ड्रग को स्टोर किया जाएगा वह सभी लेवल्ड होने चाहिए, लेवल होना चाहिए उस पर। और ऑपरेशन ऑपरेटर्स में आपका होना चाहिए, जैसे वज़न को नापने के लिए यानी बैलेंस मशीन होनी चाहिए, प्रिस्क्रिप्शन यानी प्रिस्क्राइब करने के लिए प्रिस्क्रिप्शन होने चाहिए, फिल्टर पेपर होना चाहिए। अगर कोई केमिकल यहाँ से वहाँ जाता है तो दोस्तों उसको फिल्टर पेपर लगाकर नीचे की तरफ ले जाना चाहिए, ग्लासेस होना चाहिए, लिटमस पेपर होना चाहिए, और उसके बाद मोटर एंड पेस्टल, यानी जिससे डॉक्टर लोग पुराने ज़माना में आयुर्वेदिक लोग होते थे ना डॉक्टर, वो ड्रग को पीस कर देते थे, तो वही इक्विपमेंट होना चाहिए जिसको कहते हैं मोटर एंड पेस्टल। तो इतना आपका Pharmacy ओपन करने के लिए आपका scheduleN के अंदर डिफाइन किया गया, जिसको हमने कवर किया। उसके बाद आता है आपका scheduleX। scheduleX के अंदर कौन सी ड्रग आती हैं? जो आपकी ड्रग होती हैं scheduleX के अंदर बस सभी ड्रग नारकोटिक ड्रग होती हैं। नारकोटिक एंड साइकोट्रॉपिक जो सब्सटेंस होते हैं वह आपके scheduleX के अंदर आते हैं, और इनको बहुत ज़्यादा सावधानी से बेचा जाता है। जिनके पास लाइसेंस होता है वही लोग इन ड्रग को बेच सकते हैं। तो इसका एग्जांपल हो गया जैसे ओपियम हो गया, मॉर्फिन हो गया, और बार्बिटल जो ड्रग होती है, फिनोबार्बिटोन होती है जो ड्रग, वह आपकी scheduleX के अंदर आती है। और यह ड्रग पेशेंट के लिए सेफ नहीं मानी जाती हैं, इसलिए इन ड्रग को विदाउट सुपरविज़न डिस्पेंस नहीं करना होता है, यानी इन ड्रग को भी बिना प्रिस्क्रिप्शन के नहीं देना है। जब तक पेशेंट के पास प्रिस्क्रिप्शन नहीं होगा तब तक इन ड्रग को नहीं दिया जाएगा।
तो इनकी डिस्पेंसिंग किस प्रकार से होगी? विदाउट प्रिस्क्रिप्शन इस शेड्यूल की ड्रग को डिस्पेंस नहीं किया जाएगा और ड्रग डिस्पेंसिंग का सेपरेट रिकॉर्ड रखना होगा। अगर जितनी भी आपने ड्रग की डिस्पेंसिंग की उनका प्रॉपर रिकॉर्ड रखना होगा, उनका अलग रिकॉर्ड रखना होगा। एक बार एक प्रिस्क्रिप्शन से ड्रग डिस्पेंस करनी है, यानी अगर एक प्रिस्क्रिप्शन है तो अगर आपके पास एक बार प्रिस्क्रिप्शन आ चुका है तो दोबारा से वह प्रिस्क्रिप्शन आता है तो ड्रग आपको नहीं देनी है। उसके बाद इसकी स्टोरेज क्या होगी, यानी इस प्रकार की ड्रग्स को लॉक एंड की के अंदर स्टोर करना है, यानी जब सभी को आसानी से मिल जाए इस प्रकार से नहीं रखना है, आपको लॉक एंड की में रखना है और उसकी जिम्मेदारी एक फार्मासिस्ट के पास होनी चाहिए, सबके पास नहीं होनी चाहिए। और जो scheduleX है उसकी डिस्पेंसिंग के लिए आपको लाइसेंस किस फॉर्म में मिलता है, यानी कौन-कौन से फॉर्म के अंतर्गत आपको scheduleX की ड्रग को डिस्पेंस करने का लाइसेंस दिया जाता है। तो फॉर्म नंबर टेन ए में दिया जाता है। इसमें scheduleX ड्रग को इंपोर्ट करने का लाइसेंस दिया जाता है, यानी ड्रग को जब इंपोर्ट करने का लाइसेंस किस में मिलता है, टेन ए में। और ट्वेंटी एफ में किसका लाइसेंस मिलता है, scheduleX की ड्रग जो होती हैं उनको सेल करने में और उनको स्टॉक करने में लाइसेंस दिया जाता है, यानी किस प्रकार से आप उनको स्टॉक करेंगे और किस प्रकार से आप सेल करेंगे, इसलिए इसका लाइसेंस दिया जाता है आपको ट्वेंटी एफ में। और ट्वेंटी जी में दिया जाता है scheduleX ड्रग को सेल करने, स्टॉक करने का होलसेल लाइसेंस दिया जाता है, यानी जो ट्वेंटी एफ है उसमें रिटेल का लाइसेंस दिया जाता है और जो ट्वेंटी जी फॉर्म है उसमें आपको होलसेल का लाइसेंस दिया जाता है। फिर जो आपका scheduleX है इसकी हमने एक लिस्ट प्रिपेयर की है, यानी इसके अंदर कौन-कौन सी ड्रग आती हैं। इसमें ड्रग तो बहुत ज़्यादा आती हैं, लेकिन हमने कुछ ड्रग को डिफाइन किया है, जैसे एम्फेटामिन, बार्बिटल हो गया, फिनो, इसमें आ गए फिनोमेट्राजिन आ गई ड्रग, मिप्रोबेमेट आ गई, साइक्लोबार्बिटल, फिनोबार्बिटल, सीकोबार्बिटल। तो ये इसके एग्जाम्पल हो गए scheduleX के। तो दोस्तों जितने भी आपके शेड्यूल हैं चैप्टर नंबर थर्ड में, उनको हमने अच्छे से डिफाइन किया है और अच्छे से पढ़ाया है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद दोस्तों।